डीए सब्सक्राइबर तो कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड आज हम बात करने वाले फ्रेंड deled counselling को लेकर के कुछ अपडेट को लेकर के। जैसा कि मैं फ्रेंड आप सभी को बता दूं, deled counselling कैसे फ्रेंड आपको जो कि इसका काउंसलिंग करना है, कैसे कॉलेज सिलेक्शन करना है, कैसे पेमेंट कटाना है, किस तरह से आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या प्राइवेट कॉलेज मिलेगा, वो सभी चीज़ को लेकर के मैंने अच्छे से डिटेल्स में मैंने वीडियो बना करके मैंने अपने चैनल पर फ्रेंड ऑलरेडी अपलोड कर दिया। आप सभी ने अगर नहीं देखा तो वो जा करके देख लेंगे, आपको आई बटन में या लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उस वीडियो को, आप देख लेंगे कि कैसे आपको काउंसलिंग करना है। सिंपली फ्रेंड आपको इस ऑफिशियली वेबसाइट पे आना है डीएलएड का, और यहाँ पे अपना रोल नंबर और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल करके आपको लॉगिन करना है। ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल के फिर आप सबमिट करेंगे। उसके बाद आगे का प्रोसेस होता है। हालांकि आप वीडियो देखेंगे तो अच्छे से आप समझ आएंगे। मैं फ्रेंड बेसिकली आज बताने वाला हूँ कि आपको फ्रेंड काउंसलिंग करने के बाद आपको किन चीजों का ध्यान में रखना है। अगर आपका लिस्ट में नाम नहीं आता तो आपको कैसे एडमिशन लेना है, आप किस तरह से एडमिशन ले सकते हैं, क्या आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या फिर प्राइवेट कॉलेज मिलेगा, तो किस तरह से आपको ये सब होने वाला है। तो वीडियो को आपको लास्ट तक जरूर देखना है फ्रेंड, वीडियो आपके लिए काफी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो इसलिए आपको जरूर वीडियो को लास्ट तक देखना है। सबसे पहले फ्रेंड यहीं पे देख सकते हैं, जब ऑफिशियली वेबसाइट पे आते हैं, यहाँ से लॉगिन करने वाले होम पेज पे, तो यहाँ पे आपको तीन तरह का यहाँ पे साइड में देखने के मिलता है। आपका एक यहाँ पे नोटिफिकेशन पेज है, जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन पेज ओपन हो जाता है, जो कि बीस छह से लेकर के आपका बीस से चौबीस तक, जो कि आपका यहाँ पे छब्बीस छह चौबीस तक आपके यहाँ पे काउंसलिंग का डेट दिया गया। और यहीं पे देखेंगे आपका जो गवर्नमेंट कॉलेज है, उसके बाद आपका प्राइवेट कॉलेज है, इन सभी का फ्रेंड इन्होंने जो कि यहाँ पे लिस्ट दे दिया गया कि आपका गवर्नमेंट कॉलेज में आपके कौन सी डिस्ट्रिक्ट में किन कौन से कॉलेज में आपका जैसे प्राइवेट कॉलेज है तो कितना आपका इसमें सीट रहने वाला है और कौन सा कॉलेज आपका ओनली फॉर जो कि फीमेल कैंडिडेट के लिए है, तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज में भी दे दिया गया कि आपका गवर्नमेंट कॉलेज में कौन से कॉलेज में आपका जो है कि कितना सीट है। इस तरह से आपको यहाँ पे सारा चीज लिस्ट बाय लिस्ट आपको चेक कर लेना है। जिस भी आप डिस्ट्रिक्ट से आते हैं तो अपने अकॉर्डिंग अपना डिस्ट्रिक्ट को चेक कर लेंगे और जो जो कॉलेज वहाँ पे एलिजिबल है, कॉलेज का कोड, सीरियल नंबर, आपको यहाँ पे जो कि कॉलेज टाइप आपका जो, जो भी है, गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट प्राइवेट जो भी है, उसके बाद उसमें कितना सीट है, काउंट आपको यहाँ पे सारा चीज देखने के लिए मिल जाता है। तो ये सब चीज को आपको यहाँ पे देख लेना अच्छी तरह से, ठीक है। आपको तीनों यहीं पे देखने के लिए मिल जाता है, तो इसको फ्रेंड आपको जरूर अच्छे से चेक कर लेना है। नोटिफिकेशन को आप समझेंगे, इसमें जो फ्रेंड बताया गया है कि जैसा कि देख सकते हैं बीस तारीख से आपका जो कि काउंसलिंग स्टार्ट कर दिया गया है और यहाँ पे आपका छब्बीस तारीख तक लास्ट डेट रहने वाला है। तो आपका जो फ्रेंड काउंसलिंग में जो स्कोर कार्ड है वो आपका लगता है, ठीक है। उसके बाद आपका इंटरमीडिएट कम से कम पचास अंक से आपका जो है कि पास आउट आप होंगे, तभी जाकर के आपका जो है कि एडमिशन के लिए आप जो कि एलिजिबल हो सकते हैं, अदरवाइज आप नहीं हो सकते। कम से कम फिफ्टी परसेंट चाहिए। प्लस आपका जो फ्रेंड स्कोर कार्ड आया है, जो आपका रिजल्ट आया है, तो उसमें फ्रेंड आपका जो है कि अगर मान लीजिए क्योंकि कंपटीशन काफी ज्यादा टफ रहा है, आप सभी को पता है, तो इसके लिए आपका मान लीजिए जिसका थर्टी परसेंट आया है, जिसका thirty five percent, thirty five percent से जितने भी कैंडिडेट ऊपर हैं तो उन सभी का क्वालिफाई कर दिया गया है। आप सभी कोई क्वालिफाई हैं और आप लोग जो है कि यहाँ पे काउंसलिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि उन सभी का भी नाम आ जाएगा, ऐसा नहीं है। ये जो फ्रेंड ऑफिशियली नोटिफिकेशन है, आप अगर इसको पूरा पढ़ेंगे, देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, जो कि मैं बेसिकली आपको मैं आसान तरीके से मैं समझाने वाला हूँ। मान लीजिए अगर आपका गवर्नमेंट कॉलेज है, अगर आप चाहते हैं कि गवर्नमेंट कॉलेज में आपका एडमिशन हो तो उसके लिए मिनिमम फ्रेंड आपका सिक्सटी परसेंट से प्लस आपका जो है कि रैंक होना चाहिए, आपका रिजल्ट होना चाहिए, तभी जाकर के आप जो है कि गवर्नमेंट कॉलेज आपको मिल सकता है। हालांकि आप अप्लाई कर सकते हैं, काउंसलिंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। काउंसलिंग के टाइम में आपको जो कॉलेज लगता है आप चूज कर सकते हैं। जैसे जिस कैंडिडेट का सिक्सटी परसेंट से ऊपर है उसी कैंडिडेट का जो कि यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। इनकेस अगर इस कॉलेज में सीट मान लीजिए अगर आपका खाली रह जाता है, सिक्सटी परसेंट में नहीं होता है, तब जाकर के थर्टी फाइव या फोर्टी परसेंट या फिफ्टी परसेंट वाले कैंडिडेट को कॉलेज यहाँ पे मिल सकता है। तो ये सब केस में ऐसा होता है, जो कि मैं आपको और आगे अच्छे से समझाऊंगा। और एक इसमें फ्रेंड एक और ऑप्शन होता है स्पोर्ट एडमिशन, तो उस वो फ्रेंड कैसे होता है वो उसके लिए कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं तो उसको भी समझेंगे। और बाकी रहा प्राइवेट कॉलेज, आपको जो फ्रेंड आज जब आप अप्लाई करेंगे तो आपको दोनों कॉलेज मिला करके देना होता है, क्योंकि आपको गवर्नमेंट कॉलेज भी देना होगा, प्राइवेट कॉलेज भी, क्योंकि एक ही डिस्ट्रिक्ट के अंदर में तो ऐसा नहीं कि सिर्फ जो कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज ही मिलेगा, आपको दोनों कॉलेज मिलेगा तो आपको दोनों चूज करना पड़ेगा। अगर मान लीजिए अगर आपका जो है कि गवर्नमेंट नहीं प्राइवेट में आ जाता है तो कोई दिक्कत नहीं, आप उसमें भी एडमिशन ले सकते हैं, थोड़ा बहुत आगे पीछे खर्च होता है उससे कोई दिक्कत नहीं है, आपका लगभग जो है कि चलेगा, एडमिशन कम से कम आपका हो जाएगा। तो ये सब चीज को आपको ध्यान में रखना है। काउंसलिंग जो करना है फ्रेंड वो तो आपको जो है कि बीस से लेकर के छब्बीस के डेट में ही करना है। सभी स्टूडेंट को जो भी क्वालिफाई कर लिए वो सारे कैंडिडेट आपको काउंसलिंग जो है कि बीस से लेकर के आपको जो कि छब्बीस के डेट में करना है। और यहीं पे फ्रेंड आप देखेंगे कि जैसे मान लीजिए प्रथम चयन सूची का जो लिस्ट जारी होगा वो यहाँ पे बता दिया गया है कि दो सात जो कि दो जुलाई चौबीस को लेकर के आपका जारी कर दिया जाएगा और जिसका नामांकन की तिथि आपका तीन सात से आठ सात तक रहने वाला है। तो इस तरह से यहाँ पे आप देख सकते हैं इस नोटिफिकेशन में आपको देखने के लिए मिलता है। तो मैं फ्रेंड आपको बताता हूँ कि किस तरह से, जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे स्टार्टिंग डेट, एंडिंग डेट, उसके बाद जो फीस फ्रेंड लग रहा है सबसे बड़ी बात यहाँ पे general EWS BC EBC candidate के लिए पाँच सौ रुपए चार्ज है, एससी एसटी कैंडिडेट के लिए तीन सौ पचास रुपए चार्ज है। यहाँ पे देख सकते हैं तीस हजार प्लस आपको टोटल सीट देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे जैसा काउंसलिंग को लेकर के मैं बता रहा था आपको कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट का जो आपका एडमिशन होगा आप छब्बीस तक आप काउंसलिंग करेंगे और दो जुलाई से आपका जो है कि लिस्ट जारी होगा और तीन जुलाई से लेकर के सात जुलाई तक आप यहाँ पे आठ जुलाई तक आप लोग जो कि एडमिशन ले सकते हैं। उसके बाद जो स्लाइड अप प्रक्रिया होगा फ्रेंड वो भी आपका तीन से लेकर के आठ तक होगा। स्लाइड अप में फ्रेंड ये होता है कि आपका जो भी कॉलेज में अगर आपको मिलता है, अगर वो कॉलेज आपको पसंद नहीं है तो उस कॉलेज में उस कंडीशन में आप जो कि स्लाइड अप को लेकर के आप कॉलेज वगैरह अपडेट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे जो कि फ्रेश चूजिंग फीलिंग जो फ्रेंड यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है, इसमें फ्रेंड ये होता है कि मान लीजिए आपने जो काउंसलिंग किया था बीस से लेकर के छब्बीस के बीच में और आपका तीन तारीख में भी आपका जो कि दो, दो जुलाई को भी आपका लिस्ट जारी नहीं हुआ, तीन तारीख तक में भी आपका यहाँ पे लिस्ट वगैरह नहीं आता, तो उस केस में फ्रेंड आपको यहाँ पे फिर से आपको जो है कि आपको एक नया ऑप्शन मिलता है जो अप्लाई करने का, उसी मतलब कि पेमेंट आपका एक ही बार लगेगा, उसी में फ्रेंड आप कॉलेज वगैरह सारा चीज को अपडेट करके, मान लीजिए आपने अगर गवर्नमेंट कॉलेज, जैसे मान लीजिए फर्स्ट में अगर आपने गवर्नमेंट कॉलेज डाल दिया कि नहीं मुझे गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए, उस केस में फ्रेंड आपका क्या होता है कि आपका लिस्ट नहीं बना और आपने सेकेंड कॉलेज में जो कि सेकेंड ऑप्शन में आपने प्राइवेट डाला, तो मतलब बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट करते हैं कि फर्स्ट में ही तीन चार कॉलेज, चार पांच कॉलेज आपका जो कि गवर्नमेंट डाल देते हैं, जिसकी वजह से लिस्ट नहीं बनता है। तो जैसा कि फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिस विद्यार्थी का चयन प्रथम चयन सूची में कहीं भी नहीं होता है तो उसके लिए नया विकल्प भरने अथवा पूर्व के विकल्प में परिवर्तन करने की अवधि को यहाँ पे जो कि दस सात से लेकर के आपका जो कि ग्यारह सात तक दिया जाएगा, यानी कि एक दिन का आपको यहाँ पे समय मिलता है टोटल आपको ये सब सारा चीज बदलने का। जिसके बाद ये बदलने के बाद फ्रेंड आप जब कॉलेज को अपडेट वगैरह कर लेते हैं, जो भी आपने पहले कॉलेज डाला तो सभी को चेंज करने के बाद जो भी वहाँ पे कॉलेज सीट बचता है उसके अकॉर्डिंग फिर आपको वहाँ पे कॉलेज चूज करना होता है। उसके बाद जो आपका सेकंड लिस्ट जारी होगा वो बारह जुलाई को आपका जारी किया जाएगा, जिसका फ्रेंड एडमिशन पीरियड आपका तेरह जुलाई से लेकर के सोलह जुलाई तक चलने वाला है और उसी का फ्रेंड थर्ड मेरिट लिस्ट फिर आपका उन्नीस जुलाई से लेकर के आपका चलने वाला है और जो एडमिशन डेट आपका बीस जुलाई से लेकर के बाईस जुलाई तक रहने वाला है। तो इस तरह से फ्रेंड आप लोग का यहाँ पे एडमिशन होता है। इस चार्ट को फ्रेंड आपको अच्छे से जो कि वीडियो पॉज करके भी पढ़ लेना है, समझ लेना है आप अपने अकॉर्डिंग, या फिर आपको जो लिंक है ऑफिशियली वेबसाइट का जो पी इसका नोटिफिकेशन लेंगे इसको भी आप यहाँ पे देखेंगे, हिंदी में इसमें भी जानकारी दिया गया, तो इस तरह से कर सकते हो। तो इसी में फ्रेंड एक और ऑप्शन आता है, जब ये सारा प्रक्रिया जब आपका खत्म हो जाएगा तब जाकर के आप एक और ऑप्शन यहाँ पे दिया जाता है आपको स्लाइड अप का। जैसा कि मैंने यहाँ पे आपको ऑलरेडी बताया जो स्लाइड अप का दिया होता है, ये सब में अगर नहीं होता है तो आप स्लाइड अप वगैरह करके जब आप एडमिशन नहीं होता, इसमें भी ये सारे जितने भी प्रक्रिया है ये सब करने के बाद नहीं होता है, तब एक और ऑप्शन आता है लास्ट में स्पोर्ट एडमिशन का, जो आप लोग को पता होगा कि मैट्रिक इंटर में इंटर में ज़्यादातर ये चीज़ चलता है कि स्पोर्ट एडमिशन किस तरह से लिया जाता है, तो उसी तरह से इसमें भी एक स्पोर्ट एडमिशन का ऑप्शन दिया जाता है। मतलब कि आपको फिर से जो है कि अपना अप्लाई करना है, पेमेंट वगैरह कटाना है और उसके बाद डायरेक्ट आपका जिस कॉलेज में सीट मान लीजिए खाली है, चाहे वो गवर्नमेंट हो प्राइवेट हो, उस कॉलेज में आप डायरेक्टली जा करके एडमिशन ले सकते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड इसका एडमिशन का प्रक्रिया है, काउंसलिंग का प्रक्रिया है और आप सभी को कैसे अपना government college private college choose करना है। सिक्सटी परसेंट से ऊपर है तभी आप गवर्नमेंट कॉलेज को चूज करेंगे, अगर आपका सिक्सटी से नीचे तो आप ज़्यादातर प्राइवेट कॉलेज को रेफरेंस करें तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा और एक बार में आपका एडमिशन हो जाएगा। लेकिन आप सभी को पता है कि बहुत सारे स्टूडेंट होने की वजह से कटऑफ बहुत ज़्यादा गया है और जिसकी वजह से आपको इस तरह से, या फिर आपको अगर गवर्नमेंट कॉलेज हो या फिर प्राइवेट कॉलेज है अगर इसमें ही चाहिए तो आपको फ्रेंड एक चीज़ यह ध्यान में रखना है कि आपका जब स्पोर्ट एडमिशन आएगा तभी आपको डायरेक्टली फिर से पेमेंट कटा करके डायरेक्ट आपका जो भी आपके डिस्ट्रिक्ट में गवर्नमेंट कॉलेज बचता है सीट अगर उसमें बच जाता है, जैसे मान लीजिए इस गवर्नमेंट कॉलेज में डेढ़ सौ सीट है, अगर इसमें सौ ही कैंडिडेट एडमिशन लेता है तो पचास सीट इसमें बच जाता है, तो इजीली आपका जो कि स्पोर्ट एडमिशन के द्वारा आप डायरेक्टली जाकर के स्पोर्ट एडमिशन का अप्लाई करेंगे और वो रिसीविंग लेंगे और जाकर के आप कॉलेज में आराम से एडमिशन ले सकते हैं। तो ये फ्रेंड इसका प्रक्रिया जो आपको फ्रेंड ध्यान में रखना बहुत जरूरी है, जो मैंने आपको बताया कि एडमिशन से पहले आपको क्या क्या चीज़ को समझना है और क्या ध्यान में रखना है। बाकी नोटिफिकेशन आपको जरूर चेक कर लेना है, पढ़ लेना अच्छी तरह से। फीस वगैरह क्या लग रहा है वो आप देख सकते हैं। कैसे फ्रेंड आपको काउंसलिंग करना, ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया, आप जाकर के देख लेंगे और काउंसलिंग करेंगे। और बाकी का डिटेल्स फ्रेंड, इसके बाद भी फ्रेंड आपको किसी भी तरह का मन में डाउट है तो आप कमेंट में जरूर पूछे, मैं वहां से आपको रिप्लाई देता रहूंगा। चैनल पे फ्रेंड नए तो जरूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फिफ्टी परसेंट का फ्रेंड ध्यान रखेंगे क्योंकि यहाँ पे इंटर उत्तीर्ण यहाँ पे पहले ही बता दिया गया, टेन प्लस टू आपका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए चाहे कोई भी कैंडिडेट है, ठीक है। तो आपको ये सब चीज़ को ध्यान में रखना है। तो चैनल को फ्रेंड जरूर सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो भी कैंडिडेट फ्रेंड अभी डीएलएड कर रहे हैं और जो भी काउंसलिंग के लिए अपना फॉर्म भरना चाहते हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट करके आप जरूर बताएं। अप्लाई लिंक फ्रेंड आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नोटिफिकेशन वगैरह सारा चीज़ का, तो आप वहां से डायरेक्टली चेकआउट कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए friend thank you so much. मिलते हैं फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में।